हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम जो vray के अंदर रेंडर करते हैं तो हमारा बेसिक मटेरियल कुछ इस तरीके से रेंडर होके आता है, लेकिन इसी को और एडवांस हम किस तरीके से कर सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं कि इसका इफ़ेक्ट बिल्कुल कितना चेंजेस है एक दूसरे से, जो कि एक बिल्कुल फ्लैट दिखाई दे रहा है, दूसरे में एक्चुअल रियल लाइफ में जिस तरीके से स्टोन का इफ़ेक्ट आता है ऊपर नीचे, यहाँ पे लाइट और डार्कनेस दोनों चीज़ें दिख रही हैं। तो इस चीज़ को हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं अपने vray के अंदर मटेरियल को एडिट करके, ये आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे। तो सबसे पहले मैंने एक स्फेयर सरफेस बना रखा है, ठीक है। इस पर कोई सा भी कलर नहीं है, आप देखेंगे ये अभी डिफ़ॉल्ट में है, ठीक है। तो चलिए इसे जल्दी से एडिट करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना एसेट मैनेजर ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखिए, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, एक जेनरिक मटेरियल बनाना है, जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो ठीक है, इसका नाम मैं रख दूँगा रीनेम, क्योंकि हम रॉक को एडिट करने वाले हैं, ठीक है। तो उसके बाद इसे ओपन करते हैं। सबसे पहले तो मटेरियल को अप्लाई करते हैं, अप्लाई सिलेक्शन करके, ठीक है। एंड अब इसके बाद हम यहाँ से अपना चेंज करेंगे सारी चीज़ें। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे कई तरीके की चीज़ें हैं, बहुत सारी। तो हमें सबसे पहले अपना डिफ्यूज़ मैप पे जाके और इसे चेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसे क्लिक करूँगा, इसके बाद यहाँ बिट मैप, और बिट मैप में मैंने ये साथ के साथ ही खोल रखा है कि मुझे कौन सा चाहिए, ठीक है। तो ये रॉक में है। सबसे पहले हम बेस कलर चूज़ करेंगे। आपको लोकेशन हर एक की जगह पे ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन सी लोकेशन कहाँ पे जाएगी, क्योंकि ये छः इमेज जो है हम सबको यूज़ करने वाले हैं, तो हर एक की अपनी अपनी एक जगह है। तो आप ध्यान दें कि ये कौन सी जगह क्या जाएगा। तो सबसे पहले जो हमारा डिफ्यूज़ मैप है उसके अंदर कलर में बेस कलर जाएगा, ठीक है। सेलेक्ट किया, ओपन किया हमने, तो ये देखिए इस तरीके से आया। तो सबसे पहले तो इसे हम सेट करेंगे कि एक्चुअल में ये प्रॉपर दिखे मटेरियल। अभी ये बिल्कुल ख़राब हुआ पड़ा है, तो ये देखिए ये इस तरीके से है। साइज़ हम थोड़ा सा एडिट कर लेते हैं। अगर मैं इसे सेलेक्ट करूँ और इसे देखूँ, ठीक है, तो ये अभी थोड़ा छोटा साइज़ है, मैं इसे और थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है, इतना मेरे हिसाब से, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम ये सबसे पहले एक रेंडर करके देखेंगे, हर चेंजेस पे हम रेंडर करके देखेंगे कि हमें क्या चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। तो इसे मैं यहाँ कर देता हूँ साइड में, क्योंकि अब जो भी चेंजेस होंगे इसके इधर से होंगे। एंड उसके बाद मैं साथ में एक रेंडर करता हूँ जो कि यहाँ खुलेगा, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो कि रेंडर फिनिश होने के बाद ये प्लेन एक रेंडर दिख रहा है, ठीक है, प्लेन, इसमें कुछ भी नहीं है, जो हम नॉर्मल मटेरियल डालते हैं कहीं से भी सेम वैसा लग रहा है। तो इसके बाद अब आपको क्या करना है, एक एक चीज़ों पे चेंजेस करने हैं।
फिर उसके बाद रिफ्लेक्शन में आप जाएंगे, रिफ्लेक्शन में जाके यहाँ से रिफ्लेक्शन कलर पे चेंजेस करेंगे। हम दोबारा फिर से यहीं पे सेलेक्ट कर रहे हैं एंड बिटमैप की मदद से हम बाहर जाएंगे और यहाँ पे चूज़ करेंगे रगनेस को, ठीक है, या फिर ग्लॉसीनेस हो सकती है आपके पास, तो मैं इसे चूज़ कर रहा हूँ रगनेस को यहाँ पे। एंड उसके बाद फिर से वापस आएंगे और एक चीज़ और, जो यहाँ पे रॉ है उसे एस जी बी प्रीमियर पे करना है और सेम डिफ्यूज़ मैप में भी करना था, मैंने ध्यान नहीं दिया, ठीक है। ये दो चीज़ें चेंजेस करनी है आपको, मैं फिर से बताता हूँ। एस जी बी में जैसे ही आप अपना मटेरियल ऐड करेंगे तो यहाँ पे पहले से होगा रॉ, रॉ की जगह S R G B premiere करना है, ठीक है, प्राइमरी, ठीक है। सेम मैंने रिफ्लेक्शन पे किया है, आ, मैंने अपना मटेरियल डाल दिया, उसके बाद मैंने रॉ की जगह S R G B primary को सिलेक्ट किया है, ठीक है। आगे आते हैं, जो ये हमारा ग्लॉसीनेस है यहाँ पे भी सेम हम बिटमैप को चेंज करेंगे और यहाँ पे डालेंगे मेटेलिक, ठीक है। हालांकि मेटेलिक यहाँ पे पूरा ब्लैक है, इसका मतलब उस पर ज़्यादा उतनी फिनिशिंग नहीं आएगी, ठीक है, बिल्कुल भी। अब आते हैं हम अपने तीसरे, हमने दो पे अभी चेंजेस किए हैं, डिफ्यूज़ पे, रिफ्लेक्शन पे। अब आएंगे हम सीधा अपने बम्प मैप पे, ठीक है। तो बम्प मैप में सबसे पहले तो बम्प मैप की जगह आपको सेलेक्ट करना है नॉर्मल मैप, ठीक है। हाँ, मैंने रेंडर नहीं किया है तो अभी इसे बम्प मैप ही रहने देते हैं। दो सिलेक्शन हमने पूरे रेंडर कर लिए हैं, ठीक है, डिफ्यूज़ और रिफ्लेक्शन को, तो फिर से एक बार रेंडर करते हैं, ठीक है। अगर मैं कंपेयर करके देखूं तो अभी ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं आया है, ठीक है, क्योंकि मेटेलिक में भी नहीं था कुछ भी और रगनेस था, तो ये पहले से ही रगनेस की तरह शो कर रहा था, ठीक है। फिर से इसे बंद कर देते हैं। अब आते हैं हम अपने बम्प मैप पे। तो बम्प मैप की जगह इसे नॉर्मल करेंगे और उसके बाद फिर से यहाँ सेलेक्ट करेंगे एंड बिट मैप पे जाएंगे और ये है हमारा नॉर्मल मैप। तो अभी तक हमने जो चूज़ किया है बेस कलर डिफ्यूज़ के लिए, मेटेलिक अपने ग्लॉसीनेस के उस पर था, ठीक है, और रगनेस हमने रिफ्रैक्शन के कलर पे चूज़ किया था सेम। अब हम बम्प मैप में नॉर्मल यूज़ कर रहे हैं, तो बम्प मैप जितना, अगर मैं इमेज खोल के दिखाऊं तो जितना ज़्यादा क्लियर रहेगा ना, जितनी ज़्यादा डेप्थ, वो उतना ज़्यादा ही अच्छा इफेक्ट देगा, ठीक है। सेम इसे मैंने ओपन किया एंड उसके बाद भी यहाँ पे S R G B premiere को मैंने सेलेक्ट किया, ठीक है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट स्टेप पे। उसे सबसे पहले हम रेंडर करते हैं, तो रेंडर चेंजेस करते हैं, रेंडर।
अगर मैं इन दोनों को क्या क्या कंपेयर करूं तो आप देख सकते हैं कई चीज़ें। तो अब इसमें थोड़ी डेप्थ वगैरह भी दिखने लगी है। अगर मैं बिल्कुल शुरुआत से देखूं तो आपको दिखेगा, जैसे स्टोन्स में भी अपने एजेस वगैरह आ गए हैं, ठीक है। अगर आप साफ यहाँ पे देखेंगे मेरे एरो जहाँ है, ठीक है, और बाकी दूसरे स्टोन्स में भी, ठीक है, उसमें डार्क और लाइट एरिया दोनों दिखने लग गया है। अब आते हैं नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट क्या है हमारा, हम दोबारा से आएंगे अपने डिफ्यूज़ मैप पे, ठीक है। डिफ्यूज़ मैप पे आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे है वॉर्प इन। वॉर्प इन के अंदर जाएंगे हम यहाँ पे तो मिक्स ऑपरेटर आएगा। मिक्स ऑपरेटर आने के बाद आप यहाँ सेकंड वाले को चूज़ करेंगे, ठीक है, और फिर से हम बिट मैप पे जाएंगे और यहाँ पे हम चूज़ करेंगे एम्बिएंट को, ठीक है। इसे मैंने सेलेक्ट किया, ओपन किया एंड बैक आके यहाँ जो लिखा हुआ है ऑपरेटर ए प्लस बी, उसे मल्टीप्लाई करेंगे ए इंटू बी में, ठीक है। ये हो गया। अब इसे हम क्या करेंगे, फिर से एक बार रेंडर करेंगे, ठीक है। तो अब अगर हम देखें इसे पहले और अब को कंपेयर करें तो ये देखिए कितना चेंजेस आया है इसमें, ठीक है। तो अभी एक और है, अब उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले इसे मेक ग्रुप कर लें, ठीक है। एंड यहाँ से आप इसे क्रिएट कर सकते हैं डिस्प्लेसमेंट। तो ये जब क्रिएट होगा तो आएगा यहाँ पे, ठीक है, इसके अंदर डिस्प्लेसमेंट। एंड फिर से यहाँ पे हम एक और टेक्सचर डालेंगे जो कि है हमारा हाइट, ठीक है। हाइट को ओपन किया एंड उसके बाद सेम यहाँ पे S R G B premiere को, प्राइमरी को सेलेक्ट किया हमने, ठीक है। अब एक फाइनल रेंडर करते हैं हम। तो अब आप देख सकते हैं सेम कि हम स्टार्ट हमने कहाँ से की थी और अब प्रॉपर किस तरीके से दिख रहा है। आप सामने देख सकते हैं एजेस पे भी प्रॉपर किस तरीके से ये दिख रहा है, ठीक है। अगर मैं इसका बैकग्राउंड को डोम लाइट का चेंज करूं तो उसके बाद हम देखते हैं और क्या इफेक्ट दिखता है, ठीक है। बैकग्राउंड को सेलेक्ट करके तो आप देख सकते हैं सेम चीज़ हमने कहाँ से स्टार्ट किया था और अब हम कहाँ पे हैं, ठीक है। आपको साफ दिखेगा जो ये एजेस यहाँ पे बिल्कुल राउंड दिख रहे हैं, वो एजेस बिल्कुल शार्प बाहर निकले हुए दिख रहे हैं आपको, ठीक है। तो ये होता है एक्चुअल मटेरियल बिल्कुल ही रियलिस्टिक की तरह दिखाना। आप कई और तरीके की चीज़ें चेक कर सकते हैं, तो उनकी फ़ोटोज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ।